हेलो एव्रिवन विल्कम टू अप्ट्यूसेस आज के इस वीडियो में हम दिल्ली इंवस्टी के कांस्लिंग से रिलेटेड एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन को टैकल करने जा रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को लेकिन उससे पहले जो लोग भी चैनल पर नहीं हैं यह जिन्हों ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है हमारी हमबल रेक्वेस्ट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे क्योंकि आप सब्सक्राइब कि रखेंगे तो इसी तरीके से मैं मोटिवेशन मिलता रहेगा और हम नय-nय इन्फोमेशन और अपडेट अपन हो गया है कुछ इस तरीके से यहां पर शोक किया जा रहा है बट यह अभी पूरी इन्फोमेशन सही नहीं है पर ध्यान से सुन लिजे सारी बात आप लो तो रेजिस्ट्रेशन पोर्टल इस तरह से आपको दिखाया जा रहा है लेकिन आपकी इन्फोमेशन के लिए कि जो 14 जून से रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू हुआ है जो CSAS का वो UG के लिए शुरू हुआ है यहां पर PG जो लिखा हुआ है वो अभी PG के लिए नहीं शुरू हुआ है PG के लिए किस चीज का शुरू हुआ है यह मैं बताता हूँ आपको वो किवल UG के लिए शुर लर्निंग की PG का है यह दिल्ली इंवस्टी में एक स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग भी होता है उसके PG का यह पोर्टल है जिसको आपको CUET PG के लिए पोर्टल बताकर लोगों में confusion create की जा रही है तो एक बार हम चलते हैं दिल्ली इंवस्टी की वेबसाइट पर जहां से सारी confusion दूर होएंगी तो अगर आप ध्यान देंगे दिल्ली इंवस्टी की वेबसाइट पर जो इनका notice है वहाँ पर केवला भी registration for undergraduate CSAS चल रहा है बाकि दूसरी कोई भी नोटीस यहां पर नहीं दिख रही है आपको दिख रहा होगा कि यह registration के लिए यहां पर नोटीस गई और अभी फिर से वही कुछ अभी दिख नहीं रहा है हाँ यहां पर आप अगर देखेंगे तो यहां पर यूजी का स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग और यूजी पीजी का स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग का लिंक दिया है और इसको जब आप क्लिक करते हैं तो आपका वो पोर्टल जो क्रियेट कर रहा है वो पोर्टल यहां पर ऐसे खुल जाता है जिस पोर्टल को देखकर लोगों के अंदर क्रियेट हुई है तिसलिए कंफ्यूज होने की कोई ज़ूरत नहीं है जैसे ही रेजिस्ट्रेशन शुरू होएगा दिल्ली इंवस्टी का हम आपको इन्फॉर्म क करेंगे इसलिए हमारे साथ जुड़े रहिए हमारे साथ बने रहिए और कोई क्वेरी को कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा वीडियो को यहीं लाइक करते रहिए और शेयर करिए और लोगों तक जिससे कंफ्यूजन सबकी क्लियर हो साथी चैनल को सब्सक्राइब किय रखिए धन्यवाद